हाय एवरीवन, आज हम लोग MS Excel के अंदर डेटा टैब के अंदर सॉर्ट एंड फिल्टर का जो ये पूरा एक ग्रुप है, हम इस ग्रुप को कवर करने वाले हैं। तो इस ग्रुप के अंदर मैंने A to Z, Z to A और शॉर्ट और ये फिल्टर ये मैंने ऑलरेडी कवर कर लिया है। इसकी वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में या आई बटन में दे दूंगा, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। आज हम लोग सिर्फ एडवांस टैब कवर करने वाले हैं। एडवांस टैब क्या होता है, जैसे हमारा ये डेटा है, student name, standard, exam date, तो ये कुछ ये कुछ डेटा है हमारे पास। अब इस पर्टिकुलर डेटा में से अगर हमें कुछ सिलेक्शन करना है एट अ टाइम, तो वो हम किस तरह से कर सकते हैं। उसका सिलेक्शन हम फिल्टर से भी कर सकते हैं और हमारे पास एडवांस्ड कुछ ऑप्शन है Advanced Filter के अंदर, हम उससे भी उसका सिलेक्शन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मुझे इस पर्टिकुलर शीट में से सिर्फ उन स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड चाहिए जिनका नेम स्टार्ट हो रहा है ए से, तो मैंने सिंपली यहाँ पर ए टाइप करा और एडवांस्ड में जाने के बाद मैंने अपना डेटा सिलेक्शन करा और जो मेरी रेंज है मैंने रेंज का सिलेक्शन करा एंड ओके। तो जिन जिन के भी नाम ए से स्टार्ट हो रहे थे उन सभी का यहाँ पर डेटा शो हो रहा है। ये तो हो गया एडवांस्ड का एक यूज़। तो अब हम लोग थरली समझ लेते हैं कि एडवांस टैब होता क्या है। इसमें ये जो लिस्ट रेंज आ रहा है, क्राइटेरिया रेंज आ रहा है, ये क्या होता है, ये हम लोग एक बार सारा समझ लेते हैं। एक बार वो भी देख लेते हैं। मैंने सिंपली ये डेटा यहाँ पर टाइप करा हुआ है, ठीक है। उसके बाद Advanced Filter लगाने के लिए आपको बेसिकली कुछ क्राइटेरिया रेंज अलग से देना होता है। तो उसके लिए हम लोग एक स्पेस मैनेज कर लेते हैं, वो आमतौर पे हम लोग डेटा के ऊपर ही लेते हैं। तो हमें सिंपली इस पर क्लिक करना है, राइट क्लिक करके इंसर्ट। इस आप इस तरह से भी कर सकते हो, अदरवाइज आप सिंपली इस पर टैप करो, क्लिक करने के बाद कंट्रोल प्लस प्रेस करेंगे तब भी आपका रोज इंसर्ट हो जाएंगी। उसके बाद हमें सिंपली जो हमारी हेडिंग है उसे कॉपी करके और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको मैंने समझाने के लिए कुछ नंबर ऑफ क्राइटेरियाज बनाए हुए हैं। तो क्योंकि ये क्राइटेरिया सारे नीचे आ रहे हैं और हमारी टेबल ऊपर है, तो आपको समझने में दिक्कत ना हो, इसके लिए हम एक काम करते हैं, हम इस पर्टिकुलर डेटा को कॉपी एज अ पिक्चर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम व्यू में जा करके अपनी ग्रिड लाइन्स को हटा देते हैं ताकि जो हमारी पिक्चर आएगी वो विजिबिलिटी उसकी क्लियर हो। आपको सिंपली अपने डेटा का सिलेक्शन करना है और होम में जा करके copy as picture and okay. ये जो मेरे कुछ क्राइटेरियाज हैं वो मुझे यहाँ पर पेस्ट करना है, तो मैं सिंपली यहाँ पर गया और पेस्ट। उसके बाद मुझे अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तो मैं यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकता हूँ। अब आपके पास दो ऑप्शन है, अगर आप सिंपली डिलीट प्रेस करोगे तो ये जो यहाँ पर हमने कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई करी थी वो नहीं हटेगी। तो हम उसके लिए क्या करते हैं, बेस्ट हमारे पास क्लियर में जा करके क्लियर ऑल, तो यहाँ पर जो भी डेटा था वो सारा हट जाएगा। वापस ग्रिड लाइन्स को इनेबल कर लेते हैं। अब हम आते हैं आज के टॉपिक के ऊपर कि हमें इस पर्टिकुलर टेबल में Advanced Filter किस किस तरह से लगाना है। ये जो हमारी टेबल है इसको हम बोलते हैं लिस्ट रेंज, और ये जो हमारा मैंने ऊपर अलग से बनाया है कुछ स्पेस, इसको हम बोलते हैं क्राइटेरिया रेंज। मीन्स जो भी हमें फाइंड करना होगा वो हम ऊपर टाइप करेंगे और वो पर्टिकुलर इस टेबल में से फिल्टर होकर के आएगा। एडवांस में जाने के लिए आपकी जो टेबल है आप उसमें कहीं पर भी रहिए और एडवांस में जा करके क्लिक करना है आपको। तो ये जो लिस्ट रेंज आ रहा है, लिस्ट रेंज इसने बाय डिफॉल्ट ही सिलेक्शन कर लिया है। अगर आपकी कोई और लिस्ट रेंज है तो आप उसका भी सिलेक्शन यहाँ से कर सकते हैं। उसके लिए या तो आप इस तरह से जाकर के सिलेक्शन कर लीजिए, और अदरवाइज आप इस पर टाइप करोगे तो भी वही सेम चीज़ आता है और आप सिलेक्शन यहाँ पे कर सकते हो। नेक्स्ट है हमारा क्राइटेरिया रेंज। क्राइटेरिया रेंज हम लोग एक बार ये दे देते हैं, ये हमारा क्राइटेरिया रेंज है एंड ओके। तो क्योंकि अभी हमने यहाँ पे कोई क्राइटेरिया टाइप नहीं करा था तो यहाँ पर कोई भी चीज़ अप्लाई नहीं हुआ है। हम लोग अब देख लेते हैं कि हमारा पहला जो क्राइटेरिया है वो क्या है। हमारा पहला क्राइटेरिया ये है multiple criteria, one column any criteria true. Multiple criteria means हमारे जो क्राइटेरिया है वो मल्टीपल होंगे। लाइक हमें स्टूडेंट नेम के अंदर अमित भी फाइंड करना है और या फिर स्टूडेंट नेम राम भी फाइंड करना है। ये हो गया मल्टीपल क्राइटेरिया, मीन्स आपके क्राइटेरिया एक से ज़्यादा है। उसके बाद जो हमें क्राइटेरिया अप्लाई करना है वो सिर्फ वन कॉलम, सिर्फ एक कॉलम में करना है जो है स्टूडेंट नेम। फिर है एनी क्राइटेरिया ट्रू। इसका मतलब ये है कि जो भी हमारा क्राइटेरिया है उसमें से कोई सा भी एक भी क्राइटेरिया अगर हमारा ट्रू होगा तो वो उसकी वैल्यू शो कर देगा। मीन्स या तो अमित का नाम हो या फिर राम का नाम हो, इन दोनों में से किसी एक का भी नाम होगा तो वो शो करेगा और दोनों भी करेगा। तो हमें उसके लिए सिंपली यहाँ पर जाना है, हमें यहाँ पर सिंपली इक्वल टू प्रेस करना है, उसके बाद डबल इन्वर्टेड कोमा, उसके बाद हमें सिंपली यहाँ पर इक्वल टू टाइप करना है एंड यहाँ पर हमें अमित टाइप कर देना है और हमें अपना डबल इन्वर्टेड कोमा क्लोज कर देना है, एंटर। तो यहाँ पर इक्वल टू अमित लिखा हुआ आ जाएगा। अब जो हमारा अगला क्राइटेरिया है राम, वो हम नीचे टाइप करेंगे equal to inverted comma equal to Ram और इन्वर्टेड कोमा और एंटर। तो हमने अपना यहाँ पे क्राइटेरिया यहाँ पे टाइप कर लिया है कि हमें राम या फिर अमित इन दोनों में से किसी एक का नाम चाहिए। अब हम जाएंगे एडवांस्ड में, यहाँ पर इसने लिस्ट का बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्शन कर रखा है यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब जो हमारा क्राइटेरिया रेंज है वो बढ़ गया है, क्राइटेरिया रेंज हमारा थर्ड तक आ रहा है, तो हम अपना क्राइटेरिया रेंज दोबारा सिलेक्शन कर लेंगे उसको। अब हम अपना क्राइटेरिया सिलेक्शन करेंगे एंड ओके। तो आप देखिए इसने यहाँ पर जो भी अमित और राम से रिलेटेड डेटा था वो उसने यहाँ पे शो कर दिया है। अब यहाँ पर कुछ लोग करते हैं कि वो सिर्फ अमित टाइप कर देते हैं या सिर्फ रा-, राम टाइप कर देते हैं, तो उससे दिक्कत होती है, वो सही मेथड नहीं है फिल्टर अप्लाई करने का। हम लोग अमित सिर्फ तभी टाइप करते हैं जब आप सिर्फ यहाँ पर अमित टाइप करोगे तो यहाँ पर वो सारी वैल्यूज ले लेगा जिसमें ये पर्टिकुलर लेटर्स आ रहे होंगे इन अ सीरीज। कैसे वो देख लेते हैं। एक बार दोबारा से हम लोग जाते हैं एडवांस्ड के अंदर और हमने अपना दोबारा से यहाँ पे क्राइटेरिया चेंज करा है, ये हमने चेंज कर लिया और ओके। तो अब देखो यहाँ पर ये अमित का डेटा भी शो कर रहा है, अमिताभ का भी शो कर रहा है, ठीक है। मीन्स अगर आपको यहाँ पर सिर्फ उन वैल्यूज़ का डेटा शो करना है, अ, देखना है जिसमें अमित आता हो तो आप देख सकते हो। दूसरा एग्जाम्पल, अगर मुझे यहाँ पर सिर्फ उनका डेटा चाहिए जिनका स्टार्टिंग लेटर ए हो, तो हमने यहाँ पर सिर्फ डेटा अपना यहाँ पे टाइप करा, एडवांस में जा कर के अभी हमारा डेटा देखो वही सिलेक्शन है ए फाइव से लेकर के के सिक्सटीन तक, और जो हमारा क्राइटेरिया है वो भी हमारा अभी सेम है देखो। ओके, तो अब देखिए अब ये जो यहाँ पर स्टूडेंट नेम आ रहा है अनिल, अमित, अमिताभ, अमन, ये वो सभी डेटा शो कर रहा है जिनके स्टार्टिंग में ए है। तो अगर हमें एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए तो हमें उसके लिए equal to inverted comma then equal to और फिर वो पर्टिकुलर वैल्यू और देन इन्वर्टेड कोमा हमें इस तरह से टाइप करना होगा, जैसा भी हमने देख चुके हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले क्राइटेरिया की तरफ। अगला क्राइटेरिया है हमारा मल्टीपल क्राइटेरिया, मीन्स क्राइटेरिया एक से ज़्यादा है, देन मल्टीपल कॉलम, अब जो हमारे कॉलम्स वो भी ज़्यादा हैं और सभी क्राइटेरिया ट्रू होने चाहिए। मीन्स स्टैंडर्ड हमारा फिफ्थ है और total number more than 400, means वो सारे बच्चे जो फिफ्थ स्टैंडर्ड के हैं और उनके जो मार्क्स हैं वो 400 से ऊपर हैं। यहाँ पर मीन्स हम कॉलम दो यूज़ कर रहे हैं, स्टैंडर्ड और टोटल। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ टाइप करना होगा equal to inverted comma equal to five inverted comma enter. Means सारे बच्चे जो फिफ्थ क्लास में हैं। उसके बाद हमारा अगला क्राइटेरिया है टोटल नंबर जो है मोर देन 400 होने चाहिए, तो equal to inverted comma more than 400 inverted comma enter. ठीक है, तो ये हमारा क्राइटेरिया टाइप हो गया है। उसके बाद हम दोबारा जाएंगे एडवांस्ड के अंदर, ये हमारा डेटा का सिलेक्शन हो गया है। उसके बाद हमें अपना क्राइटेरिया सिलेक्शन करना है, ये हमने अपना क्राइटेरिया सिलेक्शन कर लिया है एंड ओके। अब ये उन सारे बच्चों की लिस्ट शो कर रहा है जो फिफ्थ क्लास में है और जिनके मार्क्स जो हैं वो 400 से ऊपर है। हमें अपना यहाँ पे फिल्टर हटाना है तो आप सिंपली यहाँ पे क्लियर प्रेस करेंगे तो जो हमारा फिल्टर था वो हट जाएगा। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं मल्टीपल क्राइटेरिया, मल्टीपल कॉलम और any criteria true. Means multiple column से दोबारा से और क्राइटेरिया भी मल्टीपल है, लेकिन जो क्राइटेरिया है हमारा कोई भी क्राइटेरिया ट्रू हो जाए, अब हम वो देख रहे हैं। फॉर एग्जांपल स्टैंडर्ड हमारा सिक्स है और जो स्टूडेंट नेम है वो राम होना चाहिए, तो हमें वापस यहाँ पर जो अपना क्लास है उसको सिक्स करना है और उसके बाद हमें स्टैंडर्ड टोटल हटा करके स्टूडेंट नेम जो है वो हमें राम चाहिए, तो हम equal to inverted comma equal to Ram inverted comma enter. वापस हमें जाना है एडवांस्ड, इसने हमारा बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्शन कर लिया है लिस्ट का और बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर क्राइटेरिया भी सही सिलेक्टेड हो रखा है, मीन्स ए वन से लेकर के के टू तक। आपको सिंपली यहाँ पर ओके प्रेस करना है, तो ये उन बच्चों की लिस्ट शो कर देगा जिनका नाम राम है और जो सिक्स क्लास में है। अगला क्राइटेरिया देख लेते हैं। अगला क्राइटेरिया है मल्टीपल सेट्स ऑफ क्राइटेरिया और वन कॉलम, मीन्स हमें एक ही कॉलम में अपने बहुत सारा मीन्स एक से ऊपर क्राइटेरिया लगाना है। For example total number more than 400 but less than 500, या फिर जिनके जो मार्क्स हैं वो लेस देन 330 हैं, मीन्स 330 से कम नंबर आए जिनके। एक बार यहाँ पे क्राइटेरिया चेंज कर लेते हैं, हमें टोटल में जाना है more than 400 and less than 500, तो हमें यहाँ पे टाइप करना होगा पहले मोर देन 400। अब जो हमारा अगला क्राइटेरिया है वो है बट लेस देन 500, तो हमें उसके लिए क्या करना होगा, थोड़ा सा उसको मूव करा लेते हैं। उसके लिए हमें यहाँ पर एक कॉलम और लेना होगा टोटल नाम से ही, और यहाँ पर हम टाइप करेंगे लेस देन 500 एंड एंटर। उसके बाद जो हमारा अगला क्राइटेरिया है, मीन्स जो ये एंड वाला क्राइटेरिया होता है वो हमेशा आपका इन अ सिंगल रो ही आएगा, और जो आपका अगला क्राइटेरिया है मीन्स जो टोटल नंबर है लेस देन 330, वो हमें अब यहाँ पर टाइप करना होगा और इन क्राइटेरिया को हम डिलीट कर देंगे। हमें वापस जाना है एडवांस्ड में। देखिए इसने अभी सिलेक्शन कॉलम का जो हमारी लिस्ट थी उसका सिलेक्शन बिल्कुल ओके कर रखा है। हमें अपना जो क्राइटेरिया है उसको चेंज करना है। क्राइटेरिया हमारा ये हो गया, ठीक है, और ओके। तो अब देखिए इसने उन सभी स्टूडेंट्स की लिस्ट शो कर दी है जिनके जो मार्क्स हैं वो 400 से 500 के बीच में है, बट लेस देन 300 वाले भी इसने इंक्लूड करें, मीन्स 431, 401, 458, 410 और 330 से कम वाले 324 और 326, ठीक है। तो ये हम इस तरह से भी कर पाएंगे जब हमें मल्टीपल क्राइटेरियाज लगाने होते हैं। जो हमारा पहला क्राइटेरिया होगा वो इन अ सिंगल रो लगता है और जो अगला क्राइटेरिया होगा वो फिर उसकी नेक्स्ट रो में लगता है, ठीक है। दोबारा से और एग्जांपल देख लेते हैं। यहाँ पे है multiple sets of criteria and multiple columns in each set, means हमारे यहाँ पर क्राइटेरिया भी मल्टीपल है और कॉलम्स भी मल्टीपल है। ठीक, फॉर एग्जांपल हमारा जो स्टैंडर्ड है वो फिफ्थ में हमें देखना है और फिफ्थ में हमें क्या देखना है, वो सारे बच्चे जिनके मार्क्स जो हैं वो मोर देन 370 हैं, या फिर वो सारे बच्चे जो सिक्स क्लास में हैं और जिनके मार्क्स मोर देन 400 हैं। इसको हटा लेते हैं एक बार। तो सबसे पहले पहला क्राइटेरिया अपना टाइप कर लेते हैं। जो स्टैंडर्ड है वो मोर देन, जो स्टैंडर्ड है वो फिफ्थ है, तो हमें यहाँ पर सिंपली अपना फर्स्ट क्राइटेरिया टाइप करना है और पहले क्राइटेरिया में ये जो नेक्स्ट कंडीशन है वो है टोटल मोर देन 370। तो यहाँ पर हम टाइप करेंगे total inverted comma more than 370 enter. अब ये तो हो गया हमारा पहला क्राइटेरिया। अब हम अगले क्राइटेरिया की तरफ जब बढ़ेंगे तो हमें नेक्स्ट कॉलम यूज, रो यूज़ करना होगा। तो जो नेक्स्ट रो है उसमें हमारा लिखा हुआ है कि स्टैंडर्ड 6 होना चाहिए। मैं सिंपली यहाँ पे कंट्रोल डी प्रेस करके और यहाँ पे 6 टाइप कर देता हूँ। उसके बाद जो टोटल नंबर है मोर देन 370, सिंपल कंट्रोल डी और इसको थोड़ी सी एडिटिंग कर लेते हैं ताकि सारा ना टाइप करना हो। आपको वापस जाना है एडवांस्ड के अंदर। हमारी सिलेक्शन जो रखी लिस्ट की वो बिल्कुल ओके है, ए फाइव से लेकर के के सिक्सटीन तक। यहाँ पर हमारा क्राइटेरिया रेंज भी बिल्कुल ओके सिलेक्टेड है, ए वन से लेकर के एल थ्री तक, मतलब मीन्स इसने सारा जो हमारा क्राइटेरिया सिलेक्टेड है ऑलरेडी। ओके प्रेस प्रेस करेंगे तो यहाँ देखिए वो सारे बच्चे जो फिफ्थ क्लास में है जिनके मार्क्स मोर देन 370 हैं, और वो सारे बच्चे जो सिक्स क्लास में जिनके मार्क्स मोर देन 400 हैं, तो ये इसने सभी बच्चों की लिस्ट यहाँ पर शो कर दी है, ठीक है।
अब हम आगे देख लेते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं वाइल्ड कार्ड क्राइटेरिया। ये देखिए वाइल्ड कार्ड क्राइटेरिया, इसमें हमें वो स्टूडेंट नेम चाहिए a name with H as second letter. तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमें फिर से चेंज करना होगा। हमें उन सभी बच्चों का डेटा चाहिए जिनके सेकंड लेटर में एच आ रहा है, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं वाइल्ड कार्ड क्राइटेरिया। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें सबसे पहले इक्वल टू प्रेस करना होगा, इन्वर्टेड कोमा। अब क्योंकि सेकंड लेटर की बात हो रही है, हमें फर्स्ट लेटर नहीं पता है, तो हम लगाएंगे क्वेश्चन मार्क, ठीक है। उसके बाद second letter H, then, uh, inverted comma close और एंटर, ठीक है। ये हमारा हो गया फर्स्ट क्राइटेरिया। हम वापस जाएंगे एडवांस्ड के अंदर, ये ठीक है। हमें अपना जो सिलेक्शन है उसको चेंज करना है, सिलेक्शन हमने अपना चेंज कर लिया है और ओके। तो अब देखिए ये उन सभी की लिस्ट शो कर देगा जो जिनके नाम का जो सेकंड अल्फ़ाबेट है वो एच है। अगर हमें वैसे ही देखना है कि जिसका थर्ड अल्फ़ाबेट लाइक, अ, एम हो, तो हम उस केस में क्या करेंगे, इसको थर्ड अल्फ़ाबेट की बात आएगी तो क्योंकि स्टार्टिंग के दो हमें नहीं पता है तो स्टार्टिंग के दो क्वेश्चन मार्क और थर्ड में एम। वापस जाएंगे हम एडवांस्ड, हमारी टेबल भी ठीक सिलेक्टेड है। हमें हर बार ध्यान देना है कि जो हमारा लिस्ट रेंज है वो ठीक सिलेक्टेड होना चाहिए और हमारा क्राइटेरिया रेंज भी ठीक सिलेक्टेड होना चाहिए। तो क्योंकि दोनों ही ठीक सिलेक्टेड है तो हम जस्ट ओके प्रेस करेंगे। तो अब देखिए इसने उन सभी की लिस्ट शो कर दी है जिसके थर्ड अल्फ़ाबेट में एम आ रहा है, ठीक है। तो हम इस तरह से वाइल्ड कार्ड क्राइटेरिया भी सर्च कर सकते हैं। हम इसी में देख लेते हैं, ये तो हो गया सिंगल अल्फ़ाबेट की बात हो रही है यहाँ पर कि हमें एम देखना है, एच देखना है या कुछ भी हमें अल्फ़ाबेट देखना है, सिंगल अल्फ़ाबेट की बात हो रही है। बट अगर हमें नंबर ऑफ टेक्स्ट देखने हो, लाइक हमें देखना है कि ए एम किस किस के नाम में आ रहा है, तो हमें यहाँ पर अपना क्राइटेरिया चेंज करना होगा इक्वल टू, अगर हमें सेट्स ऑफ अल्फ़ाबेट देखने हैं तो हमें यहाँ पे टाइप करना होगा एस्ट्रिस्क। एस्ट्रिस्क आपका क्या होता है बेसिकली, अगर आप देखोगे तो हम लोग इसको स्टार भी बोल सकते हैं, या फिर हम एक्सेल में जिसको मल्टीप्लाई के लिए यूज़ करते हैं इस पर्टिकुलर सिंबल का, ये वही सिंबल है जो आपका बेसिकली, अ, 8 के जस्ट ऊपर होता है। अगर हम शिफ्ट और 8 प्रेस करेंगे तो भी ये आ जाएगा। अदरवाइज अगर आपका न्यूमेरिक कीबोर्ड है तो आप 9 के ऊपर इसको देख पाओगे, ठीक है। इसको हम लोग एस्ट्रिक भी बोलते हैं या कुछ लोग इसको स्टार भी मतलब, अ, कह सकते हैं आमतौर पे। तो हमें क्या करना होगा अपना क्राइटेरिया टाइप करने के लिए equal to then inverted comma, उसके बाद एस्ट्रिस्क, उसके बाद हमें अपना सेट ऑफ जो भी हमें चाहिए, लाइक हमें चाहिए कि हमारे किस किस स्टूडेंट के नेम में ए एम आ रहा है, तो हमने ये टाइप करा और फिर इन्वर्टेड कोमा क्लोज और एंटर। अब हम जाएंगे वापस एडवांस्ड के अंदर।
हमारा लिस्ट भी ठीक सिलेक्टेड है और हमारा क्राइटेरिया भी ठीक सिलेक्टेड है। ओके, तो अब देखिए इसने उन सभी की लिस्ट शो कर दी है जिनके नाम में ए एम आ रहा है। अब चाहे वो कहीं पर भी आ रहा हो, जैसे आप देखिए अमित के अंदर ए एम स्टार्टिंग में आ रहा है, स्टार्टिंग में आ रहा है, राम के अंदर ए एम बाद में आ रहा है, ठीक है, श्याम के अंदर ए एम बाद में आ रहा है, ठीक है। तो इसने ये मीन्स सेट ऑफ नंबर्स को इसने यहाँ पर हमें फाइंड करके बता दिया है, ठीक है। तो हमने देखा कि हम लोग क्वेश्चन मार्क यूज़ करते हैं कि अगर हमें सिंगल कैरेक्टर यूज़ करना है और अगर हमें सेट ऑफ अल्फ़ाबेट्स ढूंढने हैं तो हम लोग यहाँ पर एस्टेरिस्क यूज़ करते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर एक एडवांस्ड और बताने जा रहा हूँ जिसको हम लोग बोलते हैं स्पेशल क्राइटेरिया। स्पेशल क्राइटेरिया के अंदर क्या होगा, हमें फाइंड करना होगा अपने डेटा के अंदर क्वेश्चन मार्क और एस्टेरिस्क या फिर टिल्ड। आप अगर नॉर्मल तरीके से फाइंड करना चाहोगे टिल्ड, तो आप टिल्ड या क्वेश्चन मार्क या एस्टेरिस्क तो आप वो फाइंड नहीं कर सकते हो। मैंने उसके लिए अलग से शीट बना रखी है, हम लोग उस शीट पर मूव हो लेते हैं। आई थिंक ये वाली शीट है, ठीक है। अब देखिए ये मेरी शीट है, मैंने इन सभी में ये जो हमारा टिल्ड है उसको मैंने यूज़ करा हुआ है, क्वेश्चन मार्क यूज़ करा हुआ है आपको जस्ट बताने के लिए, बाकी डेटा वो सेम ही डेटा है, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहले यहाँ पर फाइंड करते हैं क्वेश्चन मार्क। हम लोग जो नॉर्मली फाइंड कर रहे थे, अगर आप उसके थ्रू जाना चाहोगे, लाइक हम लोग सिंपल यहाँ पर फाइंड के लिए कंट्रोल एफ प्रेस करते हैं और यहाँ हम टाइप करते हैं क्वेश्चन मार्क। आप उसको फाइंड करने के लिए बोलोगे ये फाइंड नहीं कर पाएगा क्वेश्चन मार्क। देखिए जब आप क्वेश्चन मार्क बोलोगे तो ये सभी सेल्स में जा रहा है, ये उसको फाइंड ही नहीं कर पा रहा है कि क्वेश्चन मार्क कैसे फाइंड करना है। अगर आप उसको बोलोगे यहाँ पर एस्टेरिस्क फाइंड करने के लिए तो उसको भी फाइंड नहीं कर पा रहा है। आप उसको फाइंड करने के लिए बोलोगे, देखिए सभी सेल्स में मूव हो रहा है। वैसे ही अगर आप इसको बोलोगे टिल्ड फाइंड करने के लिए तो देखिए टिल्ड भी फाइंड नहीं कर पा रहा है, जबकि हमारे डेटा में टिल्ड है, ये रहा टिल्ड, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा,